कि गेर इरादातन हत्या जो थी अकस्मात जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से कि अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिती में हो सकता है तारी चलाता रहा है एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रहस करकर आ गया रहा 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 रह मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने दस साल की सजाका प्रूज़त देखा है जो आतंकवादी कुरुत्य करते हैं उनके प्रति कोई दया भाव नहीं होना चाहिए उनके लिए कानून का प्रावदान होना चाहिए और नरेंद्र मोधी सरकार का उचि इत्ही नेनर है कि आतंकवाद के लिए यह कानून में हमने जगे दिए उसके बाद भारत सरकार किसी राजे सरकार विदेश की सरकार अंतराष्टिय अंतर सरकारी संगठन के सुरक्षा को बाधित करने वाले कुट्यों भी आतंकवादी माने जाए इसमें कहीं पर भी कोई गुंजाइस बची हैं कि इसका दुरूपयोग हूँ और मैं सदन को आस्वस्त करना चाहते हैं कानून तो लिखी हुई चीज है इसका अमल करते वक्त अगर कोई इसका दुरूपयोग करता है यहां तक अमारी सरकार का सवाल है साथ हम उसको रोकेंगे भी और उसको नश्यत भी करेंगे सजा भी देंगे और सबसे उपर कौट है अगर किसके ग्रिवन्सी से तो यह आतंकवाद को रोकने का प्रोविजन भी कौट के उपर तो नहीं है धारा लगते ही कौट इसकी मिमान सा करेगी मगर इसके डर से आतंकवाद को ही न रोका जाए मैं इस बात से सहमत नहीं हो सकता मानेवर मैं सदन से अपिल करना चाहता हूं कि इस धारा को जो मुदी सरकार लेकर आई है आपका समर्थन चाहिए सिर्वाद चाहिए और जिरो टॉलरंस का इचंदेश इस सदन से जाना चा इसके लिए कोई विशोस कानून नहीं था इसके अंदर हमने साइबर अपराद को आर्थिक अपराद को भूमी अथ्यानक को हख्यारों की व्यापार को डकेती को और मानव लोगों की तसकरी करने व्यक्तियों की मानव तसकरी में यह सभी को इसके अंदर रखा है आर्थिक अपराद की भी हमने व्याख्या की है करंसी नौट बेंक नौट सरकारी स्टेम का कुटकरन हवाला व्यहवार और बड़े पैमाने पर वित्य कपट और आर्थिक व्योस्था को तोड़ने के सभी प्रयास इसको भी आर्थिक अपराद की व्याख्या तेके तरह पहली बार ला आने का काम नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं और इससे मुझे लगता है कि नायपालिका का काम काफी सरल हो जाएगा मानेवर एक मैं स्पष्टी करन करना चाहता हूं कि गेर इरादातन हत्या जो थी अकस्मात जिसको कहते हैं इसमें हमने दो हिस्से की अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिती में हो सकता है एक गाड़ी चलाता रहा है एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रहस करकर आ गया रहा अकस्मात हो जाता है वो व्यक्ति स्वयम उसको पुलीश टेशन या तो हस्पिटल ले जाता है, तो इसके लिए कम सजाका प्रावदान किया है, और heat and run केस मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है, तो इसके लिए हमने 10 साल की सजाका प्रावदान किया है। मैं मानता हूँ कि इससे heat and run के case में काफी कमी आएगी पर एक करते करते जो डाक्टरों की negligency से अगर किसी की मृत्ती आती है तो वो भी गहर इरादातन हत्या में आ जाती है इसकी भी सजा बढ़ दो तो हमने इसको एक मैं आज official amendment लेकर आऊंगा डाक्टरों को इससे मुक्त कर गिया है इंडियन मेडिकल एसोसेशन मेरे सामने रजुवात करी थी हमने इसको मुक्त करने का प्रावदान किया मनेवर मॉब लिंचिंग का नया प्रावदान हम लेकर आये हैं नसल जाती समुदाय या किसी संका के अधार पर एक टोला एकत्री ठोकर किसी को मार देता है त स्नेचिंग के लिए कोई कानून नहीं था चैन स्नेचिंग होते थे मोबाइल होते थे और अलग-अलग धाराओं में अंतमे कानून में कानून के घैप का फाइदा उठा कर वो छूट जाते हैं थे स्नेचिंग के लिए भी हमने कानून लाया है और मानेवर गंबीर चोट क जो कानुन था, इसमें भी हमने दो डिविजन करे हैं, किसी ने किसी के सरपल लाठी मार दी, इंजड हुआ, तो उसको सजा तो होनी चाहिए, परन्तु लाठी मारने के कारण वो ब्रेंडेड हो गया, या अपाहीज हो गया, तो इसकी सजा इतनी नहीं होनी चाहिए, तो संप में दस साल की उम्रकेद का हमने प्रावधान किया,